तो दोस्तों ये है हनुमान गड़ी के बजरंग बली आयोध्या के सर्यू नदी के दाहिने टट पर उंचे टीले पर इस्तित हनुमान गड़ी सबसे प्राचीन मंदिरों में से एक है अयोध्या में राम जन्म भूमी के दर्सन करने से पहले हनुमान गड़ी के बजरंग बली के दर्सन करने होते हैं यह एक नियम है और यही हनुमान गड़ी के बजरंग बली है जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं अभी हम जा रहे हैं सिहिद्वार से हनुमान गड़ी बजरंग बली के दर्सन करने सिहिद्वार से पतली सक्री तंग गलियों से होकर हम मंदिर तक पहुँच सकते हैं सिहिद्वार से थोड़ा ही आंगे बढ़ने पर एक तिराहा आता है जहां थोड़ा भीड़ बार और कई मिठाईयों की दुकाने हैं बस आप मंदिर पहुँच चुके हैं इन्ही मिठाईयों की दुकानों के बीचो बीच एक गली है जहां पर ये बजरंग बली का मंदिर इस्थित है यही हनुमान गड़ी के बजरंग बली का मंदिर है भूमी की रक्षा किया करते थे इसी कारण इस स्थान को हनुमान गड़ी या हनुमान कोटा कहा जाता है बाद में इसे हनुमान जी का घर भी कहा गया यह मंदिर चारो तरफ से किले की तरह बनाया गया है जहां पिरतेक कोने पर एक गोलाकार प्राचीर है जिसमें हनुमान जी का मंदिर है दो कि दिर्म में पहुंचने के तीन दर्वाज्य है जो कि चान्दी की नकासी से अलंकृत हैं मंदिर गभगल्रह में भगवान राम का नाम लिखी हुई चान्दी की तुसीक इमाला हनुआ जी को सुसोभित करती है मंदिर की बाहरे दिवारों पर विभिन सुन्दर नकासियों प्राचीन मूर्तियों फूल पत्तियों और विभिन देवी देवताओं को उकेरा गया है अयोध्या की हनुमान गढ़ी सबसे उची इमारत है जो की चारों और से नजर आती है इस विसाल म हुआ है धार्मिक मानिताओं की बात करें तो इस मंदिर में कोई भी भक्त अगर हनुमान जी को लाल चोला चड़ाता है तो उसे सभी तरह के दोसों से मुक्ति मिलती है एक अन्यमानिता के अनुसार हर पूजा से पहले हनुमान जी की पताखा राम जन्म भूमी इस्थल तक ले जाई जाती है इस पताखा को एक साथ लगभग 200 लोग राम जन्म भूमी तक ले कर जाते हैं इसकंद पुराण के अनुसार राजा विक्रमा दित्य ने 360 मंदिरों के साथ हनुमान गड़ी का निर्माल किया था लेकिन मुगल सासक और रंग जेम ने हनुमान गड़ी को तरह नष्ट कर दिया और एक मस्जित का निर्माल कराया बाद में बैराग ने अवद के राजा नवाव सुजाउद दौला को एक युद्ध में हरा दिया और आयुध्या भूमी पर कब्जा कर लिया उन्होंने मस्जित को हटा दिया और हनुमान जी के लिए एक नया मंदि एक मस्जित पर बना गया है इसलिए उन्होंने कई बार मंदित तोड़ने की कोषिस की लेकिन वे बार बार असफल हुए हनुमान गड़ी के इस हनुमान मंदिर में चारों और दिवारों पर हनुमान चालिसा और रामायņड की कई चपाईया लिखी गई है हनुमान गड़ी का हनुमान मंदिर वास्तों में एक गुफा मंदिर है यहां तक पहुँचने के लिए लगभग 75 सेणिया चड़नी होती है यहां गर्ब ग्रह में इस्तित हनुमान जी की पृतिमा 6 इंच लंबी है जो की हमेशा फूल मालाओं से सुसोभित रहती है मंदिर परिसर में माता अंजनी और बाल सरूफ हनुमान की पृतिवा है जिसमें हनुमान जी अपनी माता अंजनी माता की गोद में बैठे नजर आते हैं अयोध्या स्री राम की नगरी है इसलिए कहा जाता है कि इस हनुमान गड़ी में स्री राम के परमभक्त हनुमान जी का हमेशा वास रहता है यहां मंदिर की एक खथा बहुत मसूर है कि यदि मंदिर के पुजारी को मंदिर के निर्मार के कारे में या कोई अन्य पेकार के कारे में जो की मंदिर से संबंदित है वह कारे करना होता है तो वह पुजारी हनुमान जी के पास एक पत्तर रखकर हनुमान जी से उस कारे को करने की अनुमती मांगता है और यही इस मंदिर का नियम है हनुमान जी की आग्या के बिना यहां पत्ता भी नहीं हल सकता है और विश्वास मानिए कि आप मंदिर भी तभी पहुंच पाते हैं जब आपको बजरंग बली श्ussen दर्शन देना चाहते हैं। बजरंग बली भक्तों को स्वयम मंदिर बुलाते हैं बजरंग बली की इच्छा के बिना आप कितनी भी कोशिस क्यों ना कर लें आप मंदिर नहीं पहुंच सकते हैं बजरंग बली मंदिर गर्ब गरह के ठीक सामने राम दरवार का मंदिर है जहां स्री राम माता सीता के साथ हनुमान जी राम जी के सभी भाई और राम जी की सभी माताओं की प्रतिमाएं इस्थापित हैं मंदिर की बाहरी दिवार खाली नहीं है या तो मंदिर की दिवारों पर हनुमान चाली सा लिखी है या रमायन की चौपाईयां कहीं कहीं हरे किष्णा सीता राम जैस्री राम ओम नमस सिवाय जैसे कई मत दिवारों पर लिखे देखे जा सकते हैं यह मंदिर बेहद ही खुबसूरत तरीके से बनाया गया है मंदिर दिवारों को रंगने के लिए कई तरह के रंगों का प्रियोग किया गया है जिनमें लाल, हरा, पीला, सफेद और नीला रंग प्रमुक हैं हनुमान भक्त मंदिर परिसर में ही बैट कर हनुमान चालिसा, हनुमान अश्टक और बजरंग बली के विभिन मंतरों का जाप करते हैं तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कॉमें जै स्री राम लिखना भी ना भूलें जै जै सीता राम